Hello friends, welcome to my channel. तो आज की रेसिपी है हमारी केक रेसिपी। तो आज हम केक बनाते हैं। बिल्कुल रुई की तरह ये बिल्कुल सॉफ्ट केक है जो हम आज इसे बनाने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमने एक कढ़ाई ली है, इसको हम प्री हीट करने के लिए छोड़ देते हैं टेन मिनट के लिए। इसको ढक के रख देते हैं। अब इसके बाद हम केक की तैयारी करते हैं। एक बाउल लेते हैं, उसमें छलनी रखते हैं। अब इसमें हम डेढ़ कप मैदा लेते हैं। यहाँ हमने डेढ़ कप मैदा ली है। यहाँ पे हमने one fourth cup cocoa powder लिया है और यहाँ पे हमने one teaspoon baking powder, half spoon table spoon baking soda. अब इन सबको हम एक छलनी से छान लेते हैं जिससे कि इसमें कोई लम्स ना रहे। तो यहाँ हम एक बाउल लेते हैं, उसके अंदर हम वन कप आइसिंग शुगर डालते हैं। उसके बाद हमने ये ऑयल लिया है, ये वन कप से थोड़ा सा कम है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हमने हाफ कप मिल्क लिया है और उसमें हमने हाफ स्पून ही विनेगर डाला है। अब इसके अंदर हम अपना दही, हाफ कप दही ऐड करते हैं। यहाँ दही हमने हाफ कप दही ऐड करने के बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध डालते हैं और इसको मिक्स करते हुए जाते हैं। हमें इसको एक ही डायरेक्शन में घुमाना है। और इसके बाद हमने जो ऑयल और शुगर का बना के रखा था वो भी इसके अंदर हम डाल देते हैं।
इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा ये स्मूथ बैटर रेडी हो गया है कि ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा, इस टाइप का ही होना चाहिए। अब हम एक मोल्ड लेते हैं, उसमें ऑयल लगा देते हैं, इसको अच्छे से ऑयलिंग कर देते हैं। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप बटर पेपर यूज़ कर लीजिए, जिससे कि नीचे ये चिपकता नहीं है। ये मैंने होममेड बटर पेपर बनाया है। अब हम इस बैटर को इस मोल्ड में डाल देते हैं। ये हमारा बैटर मोल्ड के अंदर चला गया है। अब इसको हम चार से पाँच बार टैप कर देंगे, जिससे इसके अंदर बबल्स ना आए। इसको हम प्री हीट वाली कढ़ाई के अंदर हम रख देंगे इसको। हमारी ये प्री हीट हो चुकी है कढ़ाई। इसके अंदर हमने अपना केक को रख दिया है बनाने के लिए। हमने केक को पैंतीस मिनट के लिए बेक करने के लिए रखा है। इसको हमने मी, मीडियम से लो फ्लेम पर रखा था। ये देखिए हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। इसको हम चाकू की मदद से देख लेंगे। अब हम इसको निकालते हैं एक प्लेट के अंदर। इसके पहले किनारे निकाल लेते हैं।
इसको दो तीन बार टैप करते हैं ऊपर से, जिससे कि ये पूरा निकल जाए। देखिए पूरा निकल गया है। इसके बटर पेपर को हम अलग कर देते हैं। ये बिल्कुल स्पंजी बना है, आप देख सकते हो ये कितना स्पंजी बना है, एकदम सॉफ्ट केक बना है ये। और ये अच्छे से सभी जगह से बेक हुआ है। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।